मौनसून धमा का सेल आ गया है इस मौनसून आप सभी को मिलेगा सभी सुपर कोचिंग पर अप टू 90% आफ जी हाँ हम आपके सपनों को साकार करने के लिए सुपर कोचिंग पर दे रहे हैं एक्स्क्लूसिब डिसकाउंट के साथ साथ 33% की एक्स्टा वेलिटी तो अगर आप UPSC, SSC, Banking, Teaching, UGC Net, CSR Net, AJ, Railway, Defense, State PSC, Non-PSC रसे एक्जाम्स की तयारी कर रहे हैं तो इन तीन दिनों में डिसकाउंट का लाव उठाईए अभी जाईए और इस ओफर का लाव उठाईए तो इन दिनों में डिसकाउंट का लाव उठाईए यस हलो गूट इवनिंग एवरी बडिनिंग तो आल अप्यों चाहल हाजी सभी लोग आ जाहिए फटाफर से देन वे विल स्टार्ट आवर सेशन सेशन को जॉइन करते जाए और सेशन को शियर करते जाए यस लाइक एंड शियर दा सेशन यप बहुत इम्पॉर्टन टॉपिस्ट आज हम लोग करने वाले हैलो अलिशा गुडिवनिंग हैलो कौरा गुडिवनिंग एलो सुनीता कहा थे भ़crates इतने दिन process up लोग गायप लग रहे थे कुछ दिन से आप लोग चलिएगा आज के सेशन में हम लोग क्या पढ़ने वाले आज के सेशन में हम लोग Companies Act 2013 पढ़ने वाले हैं Companies Act 2013 अपने आप में बहुत बड़ा टॉपिक है बहुत भी ब्रॉडर टॉपिक है एक्जाम में क्वेशन हर बार इससे आता है 100% यह श्योड शॉट टॉपिक है जिससे एक्जाम में आपकी क्वेशन जो है वो पूछे जाते हैं येस हलो उर्मी गुडीबनिंग येस रूना गुडीबनिंग गुडीबनिंग अंकेता तो यह टॉपिक से एक्जाम में हमेशा आपके क्वेशन साते हैं तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं Companies Act 2013 अच्छा Companies Act 2013 में एक आमेंडमेंट भी हुआ है आप लोग मेरे को बता सक सकते हैं कि वह अमेंडमेंट कब हुआ है यह सब्सक्राइब होगा वह आपको मेरे टेलीग्राम पर मिल जाएगा टेलीग्राम जॉइन कर लीजेगा इस क्लास में पड़ते हैं Companies Act अब यह Companies Act क्या होता है देखिएगा आपने सोचा कि आपको business start करना है आपने सोचा कि आपको एक company खोलना है तो company ऐसा नहीं है कि आपने सोचा और company खुल जया उसके लिए पूरा विधिवत रूप से format बना है rule regulation बना है उसके articles बने हैं उसके section बने जिसमें सारी चीज़े लिखी गई है कि अगर आ companies act है कि कोई भी company अगर आपको start करना है या कोई भी company का आपको हम इसको formation and regulation बोलेंगे तो उस case में आपको क्या होगा formation and regulation के बारे में बात करें या companies को incorporate करने के बारे में बात करें तो कभी भी अगर आप सोच रहोगे company start करना है या company expand करना है कौन सा company open करें तो यह सब कुछ हर एक clause जो है companies act 2013 में लिखा गया है companies act 2013 is a kind of आप बहुत है अगर exam आपको देना तो बुक पढ़ना पड़ता है न वैसे companies अगर आप companies start करना है तो companies act का recording आपको चलना पड़ेगा companies act 2013 में हर एक चीच जो है यहाँ पर आपका mention किया हुआ है देखिएगा सबसे पहले जो first companies act आया था वो 1956 में आया था आपको मैंने पता होगा कि अभी जो हम लोग पढ़ रहे हैं वो क्या पढ़ रहे है companies act 2013 पढ़ रहे हैं यह companies act जो है न यह आपका बाद में आया 2013 बाद में आया सबसे पहला जो companies act था वो आपका 1956 था जब मैंने पीकॉम पास किया तो मैंने 1956 वाल एक्ट पढ़ा है यूंकि उस समय तो कोई चल रहा था उसके बाद जो है आपका companies act 2013 आ गया 1956 में पहला जो company अधिनियम था वो पारित किया गया था 1956 की अधिनियम जो होते हैं वो किसके सी फारिस पर थे वहां पर आपका भाभा कमीटी जो 1956 का एक्ट जो स्टैब्लिश किया गया था वह भाभा कमीटी की रिकमेंडेशन पर स्टार्ट किया गया था और उसमें मल्टीपल टाइम्स आपके अमेंडमेंट हुए था अभी जो हम लोग मेजर पढ़ते हैं वह कौन सा पढ़ते हैं उसके बाद CSR के बारे में हम लोग काफी बार पढ़ते CSR बहुत पुड़ाना है CSR काफी पहले से चल रहा है लेकिन भारत इक ऐसा कंट्रि जिसने CSR को क्या क्या मेंड़िया गया नहीं करती थी और कुछ कंपरी इसको फॉलोग नहीं करती थी पहले mandatory नहीं हुआ करता था, लेकिन Companies Act 2013 में इसको क्या कर दिया गया कि mandatory कर दिया गया नहीं, Companies amendments मुझे कोई नहीं बता रहे amendments कोई नहीं बता रहे Companies Act 2013 में amendment कब हुआ है year मुझे बताईए 9 बज़े class नहीं 8 बज़े daily class होती है actually आज 8 बज़े मैं घर से बाहर ठीक है, तो यहाँ पर यह सारी चीजे जो है आपकी Companies Act में यहाँ पर खास बाते हैं उसके बाद ध्यान रखिएगा कि Company की Features के बारे में पढ़ते हैं कि Company क्या होता है तो Company को बिल्कुल एक बच्चा बोल भी रहे Company जो है वो हमारी क्या है Artificial Person है और हम लोग क्या है, हम लोग जो है Natural Person है, हाना हम मैं, प्रियंका, पूजा, जोगदिश हाना, शनिशनास यह सभी कोई क्या है, हम लोग Natural Person है और Companies also a kind of person Company का भी आपका अकाउंट ओपेन होता है Company का भी पेंकर्ट बनता है और Company क्या होती है, Artificial Person होती है तो Company रन की जाती है, किसके द्वारा Natural Person के द्वारा रन की जाती है Company जो होता है, वो क्या होता है आपका Incorporate Association होता है Incorporate Association का मतलब कि Company जो है, उसका existence होता है लेकिन वो आपका Artificial existence होता है, और Company हमेसा जैसे कि Partnership क्या होता है मैं थोड़ा Compare भी करते हुए चलोंगी Partnership जो होता है ना वो आपका जरूरी नहीं की Registered हो वो Registered हो सकता है भी और नहीं भी Partnership में आपका दोनों Option होता है Registration आप करवा सकते हो भी और नहीं भी लेकिन Companies जो होता है में आती है और यह एक Voluntary Association है Voluntary का मतलग कि जो Person Start करना चाहता हो अपनी इच्छा से करता है यह Question एक बर आया है कि आपका Company जो है Voluntary कि Involuntary है तो Company जो होता हमेसा Voluntary अगर आप Start करना चाहते है तो आप क्या कर सकते हैं बिजनस को Start कर सकते हैं अभी मैं Company की Features for Detail में पढ़ूँगी लेकिन उसके पहले मैं थोड़ा सा Important Fact के बारे में बात कर लूँ यह जो है स्लाइड यह Regarding the Fact है Fact regarding की 1956 आपको पता है कि पहले चल रहा था ठीक है अभी आपका 2013 चल रहा है तो आपका पहले जो था तेरा पार्ट था इसमें पार्ट के सिस्टम को हटा दिया गया चैप्टर बात करें पहले 26 था अभी 29 चैप्टर हो गया पहले 658 सेक्षन था अभी 470 सेक्षन हो गया पहले 15 शेडियूल था और अभी आपके 7 शेडियूल हो गया अब Companies Act का जो शेडियूल है ना यह important है जिए शेडियूल 15 से घटकर 7 हो गया तो 7 तो बहुत कम है तो क्या करता है यह साथ साथ को question देता कि शेडियूल 1 में क्या है schedule 2 में क्या है तो यह आप लोगों के लिए homework है कि schedule 1 2 3 4 5 6 7 यह पूढ़ा आपको याद करना पड़ेगा यसे मैंने आपका याद कर वाया था वैसी आपको इसके साथ यहाँ पर आपको याद करना है नहीं 2014-15-19-13 नहीं 2021 भी नहीं 2019 में हुआ था चलिएगा तो यह थोड़ा सा फैक्ट जिसको कि आपको याद रखना है तो कंपड़ी क्या होगी इन कॉर्पर असोशेशन हो गई यहाँ पर आपका बिजनेस यहाँ और यहाँ पर आपका ऑwner है और आप लोग दोनों किया है अलग अलग आप अलग है अगर आपने बिजनेस में मालने जी कि 50 उर्पया लगाया है 50 उर्पया आपका डूब गया तो घर से ले जाके नहीं लगाओगे बिजनस का समान बेचो एसेट को बेचो और अपने लाइबरेटी को क्लियर करो मतलब बिजनस अलग है और आप अलग है नॉर्मली क्या होता है ना सोल प्रोरिटरसिप में अगर हम लोग बात करेंगे तो सोल प्रोर gladly होता है आगर आपका वहाँ पर जो liability होता है उग अलक होता है येस चिकए येस चलिएगा, आगे बढ़ते हैं, किसी company के एक अलग कानूनी काई होती है, जो इसे बनाने वाले दोसों से क्या होती है, अलग होती है, और इसको हम लोग क्या कहते हैं, separate legal entity कहते हैं, आगे बढ़ते हैं, limited liability, company के जो members होते हैं, उनके liabilities क्या होते हैं, limited liabilities होती है, ये सिर्फ points directly यहां से questions आते हैं, यो सारा points याद रखिएगा, सबसे पहला point हमारा क्या है, incorporate association, उसके बाद voluntary association, separate legal entity, limited liability, perpetual succession, पर्पेक्च्वल सक्सेशन का मतलब क्या होता है, कि member उसके आएंगे जाएंगे, member आपका फागल हो गया, member का death हो गया, या member insolvent हो गया, लेकिन company जो हो चलते रह रन कर रहा है, रन कर रहा है, यह हम लोग मान कर चलते हैं, तो आपका यह हो गया, perpetual succession, उसके बाद common seal, हर एक company का अपना common seal होता है, जैसे कि एक signature होता है, एक seal होता है, और seal जो होता है, वो आपका company का होता है, तो as a company, कि वो company एक artificial person है, तो वो क्या कर सकती है, sign नहीं कर सकती, company sign कैसे करेगी, ठीक है, तो company का head रहेगा, वो sign करेगा, तो उसके बिहाफ में, अगर company का मालिक है, वो sign कर रहा है, कभी-कभी मालिक जो है, वहाँ पर नहीं है, तो इसको authorization है, वो sign करता है, तो company तो sign नहीं कर सकती है, तो company का क्या होता है, company का ठपा होता है, ठपा बोले तो कमपनी का जो होता है वो common seal होता है इसी को हम लोग क्या बोलता है जो company अपना document में provide कर दी है उसके बाद आगे अगर बात करेंगे तो company को आप सू भी कर सकते हैं और वो भी आपको सू कर सकती है मतलब company के उपर आप case कर सकते है और company आपके उपर case यहाँ पर कर सकती है अगर व आपको जॉब से निकालेंगे जब तक आप यह गलती नहीं करते हैं अगर मैं वह गलती नहीं करते हूं फिर भी मुझे company के उपर case कर सकते हूं कि भाईया देखिए हमारी बीच में contract हुआ था कि एक साल के पहले नहीं निकालेंगे लेकिन वह मेरे को निकाल दे रही है तो यहां पर क्या होता है कि अगर कोई contract breach होता है तो company के उपर यह company हमारी उपर अगर मैं भी तोड़ती हूं मैंने भी एक साल तक company नहीं छोड़ूंगी यह मैं notice period देखके छोड़ूंगी अगर मैं भी अपना commitment पूरा नहीं करती हूं तो company भी मेरे उपर legal action ले सकती है मेरे और ownership क्या होता है आपका यह separate होता है यह तो अलड़ी हम लोगों ने पढ़ लिया है चलिएगा इस बर शेडियूल से question आया था हाँ शेडियूल से question आता है शेडियूल important है शेडियूल से question आता है चलिएगा आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा में आप सकते हैं यहाँ पर मेरा code apply कर लिजेगा PSINGH यह code apply करके आप 8 month का सब्सक्रिप्शन 8,315 रुपीज में ले सकते हैं यह offer जो है 15 जुलाई तक है और इस offer में आपको paper 1 साथ में paper 2 complete provide किया जाएगा paper 1 के all 10 units paper 2 के all 10 units video course mock test study notes live class previous year paper bilingual notes यह सब कुछ आपको यहाँ पर provide किये जाए अगर लग रहा है कि एक बार में नहीं दे पाएंगे तो EMI का भी option है आप EMI के साथ भी जा सकते हैं 3 EMI में भी अपना payment जो है वो यहाँ पर आप पे कर सकते हैं तो आप यहाँ पर जिनकों भी सब्सक्रिप्शन लेना है 6 month का लोगे तो आपको 2 month का free मिल जाएगा अगर 12 month का लोगे तो 4 month free मिल जाएगा तो यहाँ पर अभी आपके लिए अच्छा offer है नेट भी है आपका और सेट भी है आपका और जयारब भी अब आप सिर्फ एक चीज़ मत दिमाग में रखो कि मैं एक चीज़ के लिए इतना पैसा दे आप दिमाग में तीन चीज़ रखो आपना ने वाली है तो हर इस्ट अपनी अपनी बेकेंसी भी नीकाल रहा है तो वह सेट वालें को प्राथिमिकता देए तो सेट पर भी करोणा और यहाँ पर अपना-पना यहाँ पर वैल इओ सकते हो चलिए का टाइट सेट वाला जो है वहां पर जोब्योटत कर लोगे औ चलिएगा जरह मेरे को बताईएगा सबसे पहले कि यहां पर यह company limited by share क्या होता है और company limited by guarantee क्या होता है यह दोनों में क्या difference है जरह मेरे को बताईएगा अब हम लोग types of company में आए तो company के तो इतने type है कि अगर मैं सिर्फ आपको type पढ़ाने लगूं तो पूरा class मेरा सिर्फ type अबर ओबर हो जाए तो मैं आपको पूरा नहीं लेकिन हाँ इन शॉर्ट में बताते वे जरूर चलूँगे छीक है राजस्थान में तो एक ही बार धढ़ागे पूरी वेकेंसी आई है चलिएगा देखेगा तो यहां पर सबसे पहले अलग अलग type पर बाठा गया है आपको मैं क्या यह basis याद करना पड़ेगा क्या हां यह basis भी आपको याद करना पड़ेगा basis से भी exam में आपकी question आते हैं सबसे पहले आपका based upon liability liability की base पर आपको तीन पार्ट में बाठा गया है एक आपका limited by share और एक होता है limited by guarantee यह दोनों में difference क्या होता यह मुझे comment box में बताईए और एक unlimited companies उसके बाद अगर मैं member की base पर बात करूं तो तीन type का mainly company होता है member के base पर एक होता है public company जिसमें minimum 7 member होने चाहिए एक होता है private company जिसमें minimum 2 member होना चाहिए और तीसरा होता है हमारा OPC company जिसमें minimum 1 member होना चाहिए तो member के अधार पर company को जब ब बाटा गया तो उसको बोला गया कि company based upon the liabilities limited by share limited by guarantee और unlimited उसके बाद control की base पर control की base पर जिब company को बाटा गया तो वहाँ पर आपकी 4 types mainly आए holding company, subsidiary company, associate company और joint venture company holding company कौन सी company होती है holding company वो company होती है जो किसी company का 51% 50% से ज़्यादा share अपने पास रखती है subsidiary company कौन होती है अगर किसी company का 100% share है अगर A के पास 51% मालो कि ये company A है ठीक है इसका 100% share है तो company B नहीं क्या किया उसका 51% share अपने पास ले लिया तो B हो गई holding company A हो गई subsidiary company चीक है associate company जब group of company मिलकर काम करती है joint venture company जब दो company आपस मिलकर काम करती है मारूती Suzuki Hero Honda that is called आपका joint venture company उसके बाद अगर list के basis पर listing और share के बात करें हम तो listed company होती है और unlisted company होती है listed company वो company होती है जो कहीं आपका stock market में सेवी के अंतरकत जो listed होती है वो listed company है जो सेवी में listed नहीं है या NSE या फिर BSE में listed नहीं है वो हमारी क्या हो गई या आपकी unlisted company हो गई yes company limited by share up to the nominal value of share and company limited by the share up to the guarantee given by member okay limited by share जितना share लिया है उतना libel है और limited by guarantee जितनी की guarantee लिया है उतना libel है पूरा complete answer निकल नहीं पा रहा है आप लोगों के answer आए लेकिन मेरे को जो चाहिए वो निकल नहीं पा रहा है company जब wind up होती है company जब wind up होती है तब कौन सा share काम आता है company limited by share या company limited by guarantee yes मेरे को बताए हाजी तो यह हो गए आपके listed company और unlisted company अभी होती है जो कि आपके market में listed नहीं है न bsc में है न nsc में है उसके बाद other company other company का मतलब government company government company वो company होती है जिस company का share 50% से ज़्यादा share government के पास है देखो अब public company और government company में लोगों को confusion होता है जिस company का 50% से ज़्यादा का share public के पास है वो public company है और जिस company का 50% से ज़्यादा का share government के पास है चाहे वो central government हो चाहे वो state government हो that is called आपका government company got the point foreign company क्या होगा वैसी company जिसका जिसका joh main head office है वो दूसरी country में है और branch office जो है वो आपके other country में उसको ऐसे कि मालिजे कि यहाँ पर आपका ऐसी कोई company है यहाँ पर क्या हो गई आपकी foreign company तो foreign company वो company होती है जिसका की head office उसी country में होता है लेकिन branch office other countries में होते हैं उसको बोलते हैं हम लोग foreign company वो 1% company तो आपको पताईए small company हम लोग detail में पढ़ेंगी small company का turnover कितना होता है small company किसको बोलते है small company का जो value है वो क्या है turnover कितना है मुझे comment box में बताईए yes limited by guarantee limited by guarantee होगा yes उजब limited by guarantee होगा limited by share नहीं होगा जब company क्या करती है company कुछ share जो होती है वो छोड़ देती है बोलती कि जब company मेरी wind up होगी उससे में जब जरौद पड़ेगा तब आप मेरे को दीजेगा वो होता है आपका company limited by guarantee यही language से एक्जाम में आपका question आया है small company का turnover कितना होता है फटा-फट से मेरे को comment box में बता दीजे section 8 कौन सी company होती है यहाँ पर section 8 में company का नाम नहीं लिखा है सिर्फ section 8 लिखा है अब मेरे को बताओ section 8 में क्या आता है जल्दी से नहीं एक करोड नहीं होता है सोनी एक करोड नहीं है small company का फटा-फट से दो question का मेरे answer कीजे small company का turnover कितना है और section 8 में कौन सी company आती है एक लाख नरी एक लाख नहीं है section 8 में आपकी donation company आती है नहीं section 8 जो है वो है आपकी donation company इसको donation company ही बोलते है न वो company जो आपका trust वगेरा जो होता है न एंजीओ वगेरा वो होता है section 8 NPO हाँ NPO वही वर्ड नहीं आ रहा था मेरे दिमाग में NPO non-profit organization जो होती है डोनेशन वाला हो गया donation company या trust company या कोई NGO वो आपकी आती है section 8 में चिक है हाँ NPO या फिर NGO जो भी बोल लो dormant company क्या होती है dormant company वो company होती है जिस company को हमने open तो कर दिया है लेकिन वो अभी run नहीं कर रही है मैंने company paper में open कर दिया paper में मेरी company का नाम यहाँ पर लिखा गया है हाँ प्रियंका सिंग company लेकिन actually मैं company जो है इंवेस्टमेंट कंपनी इंपॉर्टन नहीं है हाँ इसको लोग बोलते हैं वैधानी कंपनी वैधानी कंपनी क्या होता है वैसी कंपनी जिसको पार्लियामेंट एक्ट के तहत मानता दी गई है उसको हम लोग बोलते हैं वैधानी कंपनी जैसे कि आपकी LIC हो गए LIC जो है हम आपका small company का section है, small company का आपका दो condition है, एक उसका paid up capital जो है, वो आपका 4 करोड से जादा नहीं होना चाहिए, ठीक है ना paid up capital कितना नहीं होना चाहिए, 4 करोड से जादा नहीं होना चाहिए, और turnover जो है वो आपका 40 करोड से जादा नहीं होना चाहिए, यह इसका आपका क्या है, condition है इसमें आपका amendment किया गया था और अभी changes हुआ है पहले इसका दो करोड़ था paid up capital जो था आप लोग जो एक करोड़ बोल रहे है न वो सबसे शुरू में करोड़ था उसके बाद दो करोड़ हुआ अब जाकि यह जो paid up capital है वो चार करोड़ हो गया तो paid up capital चार करोड़ से ज ज्यादा नहीं होना चाहिए तब वो क्या कहलाएगा small company और यह बात है आपके जो है section 2 सब section 85 में लिखी गई है ठीक है हाँ बिल्कुल शेशनाथ चतुरवेदी शेशनाथी नाम है न हाँ बिल्कुल आपका बिल्कुल सही है कि जो आपका by parliament act के थू जो बनाई गई है वो आपकी होती है वैधानिक company clear चलिएगा section 8 हो गया आपका NPO NGO trust इसको हम लोग बोलते है donation यह से हो जाएगा section 8 में companies चलिएगा private company और public company का difference वाता समझ लिजेगा जो private company होती है उस पर पूरा control private का होता है उसके transfer जो होते easily shareable नहीं होते अगर किसी company का share अगर transferable होगा या कोई company अगर अपना share public को issue कर सकती है तब तो वो public company हो जाएगी ना जी simple सी बात है जो company अपना share public को issue करती है वो public company और जो company अपना share जो है public को issue नहीं कर रही है transferability जो रहता है वो क्या होता है limited होता है तो उसको हम लोग क्या कहते है private limited company कहते है इसके बाद अगर आपको private company private limited PVT Ltd इसको हम लोग क्या लिखते है अगर किसी भी company के end में PVT Ltd लिखा यह ज़रूरी है कि अगर आप private company open कर रहे हैं तो आपको company के end में PVT, Ltd लिखना ही लिखना है, अगर आप LLP company start कर रहे हैं, तो company के end में आपको LLP word या limited liberty word आपको लिखना ही लिखना है, अगर आप private company start कर रहे हैं, तो minimum आपके वहाँ पर कितने member होने चाहिए, minimum हमारे 2 member यहाँ होने चाहिए, 2 member आपके यहाँ पर limitation है, 2 से कम member जो है, वो private company को start नहीं कर सकते, और अगर पब्लिक के बारे में बात करें तो minimum 7 member चाहिए, maximum के बारे में बात करें, तो private company में maximum 200 member होने चाहिए, और public company में कोई limitation नहीं है, अगर मैं डारेक्टर के बारे में बात करूँ, एक सके हाँ अगर मैं यहाँ पर डारेक्टर के बारे में बात करूँ डारेक्टर कहीं लिखा है क्या डारेक्टर हाद को लिखा गया कि यह प्राइवेट कंपनी में मिनिमम् टू डारेक्टर चाहिए होते हैं और पब्लिक कंपनी में मिनिमम् तिन डारेक्टर चाहिए होते ह अगर maximum के बारे में बात करें, तो यहां भी 15 और यहां भी 15. ठीक है, यहां पर यह होते हैं कि आपका compliance होते हैं, वो बहुत कम compliance होते हैं, और आपका public company में जो compliance होता है, वो आपका बहुत जादा होता है. अगर मैं थोड़ा सा आपको detail में बता दू, तो एक हो गिया आपका public company, एक हो गिया आपका private company, ठीक है, और एक हो गिया आपका OPC company, अगर minimum member के बारे में बात करें, तो minimum member इसका 1 है, इसका 7 है, और इसका 2 है, अगर maximum member के बारे में बात करूं, तो इसका maximum member जो है, इसका 1 ही जाएगा और इसका आपका 2 से 200 हो जाएगा बहिए 2000 क्यों हो जाएगा अगर मैं मीनिमम डारेक्टर के बारे में बात करूं तो मीनिमम एक डारेक्टर मीनिमम तीन डारेक्टर और मीनिमम दो डारेक्टर अगर मैं मैक्सिमम डारेक्टर के बारे में बात करूं तो 15 15 और 15 अग हाँ जी तीनों का सेक्षिन बताइए मीनू राठो और मैक्सिमम पचास जो होते हैं वो पार्टनर्शिप में होते हैं मैक्सिमम पचास मेंबर जो होता है न वो पार्टनर्शिप में होता है प्राइवेट कंपनी में मैक्सिमम आपके 200 मेंबर है अब मेरे को सभी का सेक्षिन बता दीजे न, OPC का सेक्षन क्या है, सबका सेक्षन तो 2 ही है, सबका सब सेक्षन खाली मेरी को बताओ, तो फटा-फट से, चलिएगा, compliance का मतलब क्या होता है, compliance का मतलब होता है, rule regulation procedure, जैसे कि अगर मैं compliance के बारे में बात करूँ, तो मेरा जो PPT है, यहां पे लिखा रहेगा, यहां पे लिखा रहेगा, मेरे टेलीग्राम का, यहां पर मेरा logo रहेगा, मैं जब भी class लेती हूँ, मैं ये टीशिट पहनती हूँ, मैं घर का dress क्यों नहीं पहनती हूँ, क्यों कि ये rule regulation है, ये compliance है कि इसको मेरे को follow करना पड़ेगा, अगर मैं इस चीश को follow नहीं करती हूँ, तो मेरा जो marks है वो cut जाता है, मेरा performance जो होता है, वो उस पर हम लोग जो feedback record होता है, उससे हमारा performance जो होता है, वो measure होता है, कि हाँ ये faculty ठीक पढ़ा रहा है कि नहीं पढ़ा रहा है, बच्चों को पसंद आ रहा है कि नहीं आ रहा है, अगर बच्चों का demand है, तो class बढ़ेगा, बच्चों का demand नहीं है, class कम होगा, तो ये सब चीजे पूरी जो होत ये का parameter हमें बना कि दिया है, आपको बच्चे को ऐसे content लेकर जाना है, ये आपको PPT में ऐसे होना चाहिए, ये white background होना चाहिए, उपर black होना चाहिए, font का size इतना होना चाहिए, बच्चों को समझ में आया, तो ये पूरा rule regulation हो जिसको कि हम लोग को follow करना पड़ता है, समझ म आया, येस, बिल्कुल एक line में, शेशनात ने बड़ा अच्छा एक word में बोल दिया, कि set of protocol, मैंने तो इतना लंबा चोड़ा बोला न, अब teacher room बोलनी के आदेत है, तहाँ चीज में लंबा चोड़ा बोलते, set of protocol is called compliances, चलिएगा, तो यहाँ पर हो गिया 62, यहाँ पर हो ग कमपनी का भी बता दीजे, पब्लिक कमपनी का भी बता दीजे, पब्लिक कमपनी का section किसी ने नहीं बताया है, जल्दी से वो भी बता दीजे, हाँ जी, किसी का नहीं आया, चलिएगा, 71, ठीक है, 62, 68, और इसका होता है 71, यह चार्ट पुड़ा आपके होना चाहिए, आपके copy में बना हुआ, minimum member, maximum member, minimum director, maximum director, और यहाँ पर section, पब्लिक का याद नहीं है, प्राइवेट से 3 जादा है, याद रखना 68, 70, पब्लिक से 3 जादा है, इतना तो याद रहेगा ना, 285 जो है, वो small company का है, 285 जो है, यह small company का है, और section 8 जो है, यह आपका donation NGO company का है, NPO का, चीक है, Yes, Renu, good evening, इतना लेट, चलिएगा, आगे बढ़ते हैं, आप देखिए का KMP, KMP क्या होता है, पता है, KMP का मतलब पता है, KMP से exam में question आता है, very very important, KMP से exam में question आपका आता है, KMP का मतलब क्या होता है, की managerial person, यहाँ पर आपका exam में आता है, which one is not the part of KMP, कोई भी आपका company होता है, तो उसमें कुछ ऐसे designation होते हैं, कुछ ऐसे position होते हैं, जो की feel आपको करना ही करना होता है, किसी भी company में यह जो होते हैं, designation हमेशा वहाँ पर होते ही होते हैं, जैसे कि आपका CEO, MD, whole time director, अब मैं यहाँ पर सिर्फ director क्यों नहीं लिखा है, यहाँ पर whole time director लिखा है, यहाँ पर managing director लिखा है, क्योंकि director बहुत सारे type के होते हैं, general director, whole time director, managing director, woman director, part time director, full time director, alternative director, उसके बाद फिर आपका बहुत, मतलब 10 से 12 टाइप के आपके सिर्फ director होते हैं, तो इसलिए आपको पूरा नाम याद रखना पड़ेगा, whole time director, और managing director, याने की MD, उसके बाद CFO, chief financial officer, उसके बाद manager, CS, और अगर कोई specified है वहाँ पर, तो यह वाला point भी आपका important है, अब यहाँ पर ध्यान दीजेगा आप ल कि managerial person में, क्या CA वहाँ पर होगा, तो CA नहीं होगा, याद रखना कि CA is not the part of KMP, CEO है, CFO है, E का executive, F का financial, manager अलग होता है, managing director अलग होता है, whole time director हो गया और company secretary हो गई, yes, हाँ, इन सब के द्वारा कोई company run नहीं कर सकती, अगर आप company start करने के बारे में सोच रहे हो, तो किसी भी company में यह सब degradation होते हैं, यहाँ पर अगर आप पहुच जाओगे न, तो बड़ा ही relax है, खाली दिमाग चलाना पड़ता है, खाली दिमाग चलाओ, idea लाओ, market में product ले कर आते रहो, ओके, हाँ, CA mandatory नहीं है, CS mandatory है, company secretary, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, अंकेता थोड़ा से पीछे चल रहे हो, क्या आप, अंकेता live आजाओ आप, चलेगा, आगे बड़े हम लोग, आगे बड़े यहाँ तक clear है सभी को, आप देखिएगा, तो companies at 2030 में कुछ- थोड़ा सा मैं आपको और explain कर दूं, कि small company, one person company, और dormant company, यह जो funda आया है न, यह specifically इसके बारे में, और CSR का mandatory, यह जो है आपका company's act 2013 में ही आपका आया है, तो 2013 का जो आपका company's act है, उसमें यह highlight है, कि पहले जो आपके private company के जो member हुआ करते थे न, वो पहले आपके 50 हुआ क confuse करते हैं, मैं बता रही हुँ, क्योंकि आपका company's act में, private में पहले 50 था, और partnership में अभी 50 है, तो यह 50 हमें सा बच्चों को confuse करता है, तो थोड़ा सा इसको मैं clear कर दूं, कि देखो, private company में पहले maximum limit 50 member का था, लेकिन company's act 2013 में बोला, कि 2013 में कि maximum member 200 हो सकते हैं, partnership में पहले आपका 20 member maximum था, उसमें change किया गया, बोला कि maximum 50 member हो सकते हैं, तो वो 20 से 50 बना, और यह 50 से 200 बन गया, अब याद रहेगा, one person company, एक अखेला व्यक्ति भी company open कर सकता है, लेकिन हाँ, अगर आप start कर रहे हो, तो आपको OPC, Priyanka company, OPC, बगल में से लिखना पड़ेगा आपको OPC word लिखना पड़ेगा, तो वो OPC, पहले आपका जो था, सिर्फ sole proprietorship था, अगर आखेले आपको business start करना है, तो उसका नाम रखा गया था, sole proprietorship, तो लेकिन बाद में बोला गया, कि नहीं, एक बैक्ति भी company start कर सकता, और उसका नाम OPC रखा गया, अब ज़रा मेरे को यह बताओ, अपना दिमाग लगा के, कि OPC कैसा company है, public company है, private company है, या government company है, ज़रा मेरे को बताईए, हाँ जो, मेरे को ज़रा बताईएगा न, येस, मेरे को ज़रा बता दीजे एक बार, कि OPC company कैसा company है, public, private या government, अरे मेरी दो-तिन company खोल लेंगे, मीनू क्या दिखकत है, आप लोग जब साथ हो, तो एक company क्या, दो company खोल लेंगे, बिल्कुल, हाना, एक बार ये question, CA के exam में पूछा था, CA में भी आपका law है, आपको पता है न, जितना भी हम लोग अभी law पढ़ते हैं न, 10 chapter, ये CA में भी है, CA वाले बच्चे भी पढ़ते हैं, ठीक है, CA वाले बच्चे आके notes लेके जाते हैं, मैं के सारा notes हमें दे दो, CA में help आता हमें, तो ये आपका question एक बार, CA में आया था, क्यों कि ट्रिबिनल जो है, बहुत important है, very very important मैं यहाँ पर लिख दे रही हूं, ट्रिबिनल से exam में questions आते हैं, और CSR जो है, उसको क्या कर दिया गया था, यहाँ पर mandatory कर दिया गया था, चलिएगा आगे बढ़ते हैं, जरह इस company की बार में मेरे को बताईए न, इस question के बार म में कि कौन सा यहाँ पर small company नहीं है, चलिएगा यह question आपका previous question है कहा गिया, कि सबने investment करके रखा है, इन्वेस्टमेंट कहां कियो, मेरे पास तो कुछ पैसा आया ही नहीं, हाँ, पैसा मेरे पास आया ही नहीं, investment कहां करके रखे हो, holding company और subsidiary company, small company नहीं हो सकती है, हना, registered company under section 8, small company हो सकती है कि नहीं हो सकती है, body corporate और OPC, कौन small company नहीं हो सकती है, आपको यह बताना है, चलिएगा, सभी cancer आ रहा है, चलिएगा, holding company जो होती है, वो उसका criteria अलग है, subsidiary का criteria अलग है, section 8 में तो आपका NPO आ रहा है, उसका criteria अलग है, जो small company होती है, ना, वो कैसी होती है, तो 1% company को हमनों को small company का category में भी रखते हैं, तो small company, कोई holding, subsidiary, या फिर government, ऐसी company आपकी नहीं हो सकती है, तो इसलिए यहाँ पर D को खाली काट दो, क्योंकि D हो सकता है, यहाँ पर cannot आप से पूछ रहा है, तो option ABC will be the correct answer, यानि कि option number C, मेरी class का timing है daily 8 बजे, अच्छे कल भी मेरा class है, कल Saturday है, Sunday को मैं खाली off दे रही हूँ आप लोग को, कल हमारा Saturday है, कल हमारा only MCQ session होगा, आपको पता है न, Saturday को मैं especially MCQ session करवाती हूँ, अच्छे conceptual question, तो कल हमारा जो होगा 30 से 40 question हम लोग करेंगे, कितने बजे, कल भी हमारा 8 बजे class होगा, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, दूसरा question, इस एक मिनट यह जरा दिख नहीं रहा है, इसको जरा मैं छोटा कर लूँ, आप लोगों नहीं बोला नहीं कि मैं clear screen नहीं दिख रहा है, चलिए, अभी ठीक है, इसका मिन कौन से दिजने, कि MP की बारी मा भी हम लोगों नहीं पढ़ा है, जरा बताओ तो कि MP की बारे में क्या इसका अंसर होगा, यह question आपका 2022 का question, बहुत पुराना question नहीं, 2022 का यह question है, yes, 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 D बोल रहे हैं, ABCDE, D को छोड़कर, रिस्क officer नहीं होता है, हाँ ठीक है, CEO, यह तो होता है, whole time director, WDT, यह भी होता है, company secretary भी होता है, risk नहीं होता है, manager होता है, बिल्कुल D नहीं होगा, D यहाँ है, D यहाँ है, तो option number 4 will be the correct answer, बिल्कुल, समझ गए आपनो, very good, very good, बिल्कुल D is the correct answer, चलिए का आगे चलते हैं, तो यहाँ पर यह सारा हमारा होता है, सिर्फ यहाँ पर risk officer जो है, वहाँ पर आपका नहीं आ रहा था, आगे बढ़ते हैं, थोड़ा था, formation of company पढ़ते हैं, formation of company से 2023 के मार्च में question आया था, अगर आपको अच्छे से याद होगा, चलिएगा, formation of company का मतलब ही तो अभी तक तो हम लोग में के company का introduction पढ़ा है, companies act बहुत बढ़ा है, अभी तक जो मैंने आपको बताया है, वो कुछ नहीं है, बस वो company का introduction है, वो भी मैंने short में बताया, इसके detail में जाओगे तो और लंबा है आपका, आप कोई company को अगर आपको form करना है, तो कितने stage में form होता है, कोई status मेरे को बताएगा, yes, company को form करने के कितने stage होते हैं, जरह मुझे comment box में बताइए, मैं आपके salary कितनी है, kindly tell, शेशनाथ salary आपको क्यों जाणनी है, salary किसी भी चीज़ का, ऐसे fix नहीं होता है, यह depend करता है कि teacher का experience क्या है, teacher का qualification क्या है, teacher का previous company में कितना salary था, ठीक है, तो काफे सारी चीज़े होती है, fresher है तो उनकी अलग salary है, जो experience है, उनकी अलग salary है, government job की अलग है, private की अलग है, MPSET के लिए class लगाई, MPSET के बारे में मैं भी सोच रही हूँ, MPSET का exam अब nearby आ गया, कुछ special बच्चों के लिए देना पड़ेगा, चलिएगा, कितने stages होते हैं, कहीं पर आपका 3 लिखा है, कहीं पर आपका 4 लिखा है, देखिएगा, actually मैं देखा जाया, तो 4 stages होते हैं, कौन-कौन से, तो ये हैं total आपके 4 stages, शलिएगा, इसको अब हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं, जर अब मैं आज आती हूँ, दाएं बाएं अपने आपको कर लूँ, शलिएगा, हाँ जी, तो company के 4 stage, पहला होता है promotion stage, दूसरा होता है incorporation stage, तीसरा capital raising, और 4th होता है commencement of business, कहीं-कहीं पर 3 stage लिखा रहता है, सिर्फ ये वाला, ये वाला, और ये वाला, क्यों ऐसा, तो 4th में तो business start हो गया, commencement का मतलब क्या होता है, कि business आपका start हो जाना, तो बहुत जगा पर आपका option 4 जो है, वो आपका mention है, कि 4 में तो company start हो गया, तो 3 stage हो आपका आपका option देखें, एक option के according यहाँ पर कीज़ेगा, चार stages total यहाँ पर हमारा देखा जाता है, अच्छा, promotion stage में एक word हम लोग पढ़ते हैं, promoter, ये promoter का मतलब क्या होता है, हाजी, ये promoter word का मतलब क्या होता है, मुझे ज़रा बताईए न, नहीं नहीं एक लाख कहां चल जाएंगे, एक लाख नहीं है, चलिएगा, प्रमोटर्स हम लोग किसको बोलते हैं, तो सबसे पहले लुख समझते हैं कि promotion incorporation, पदोनिति, निगमर और पूंजी के सिद्व सिता, ये आपके क्या होता है, आपके 3 stages मेल लिए याँ पर देखा जा रहा है, सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि promoter क्या होता, प्रमोटर जो होता है, वो कोई आपका individual group भी हो सकता है, ये individual person भी हो सकता है, जो company का क्या लेता है, initiative लेता है, अगर आपको company start करना है, तो company का idea आया कि हाँ भाई या company के start करना है अपने आपको, तो जो person होता है, जो जिसके पास idea आता है, जो company को start करने का initiative लेता है, जो देखता है कि business में मेरे पास क्या opportunity, Suppose that कि यहाँ पर हम लोग promoter जरूरी नहीं है, हाँ हिंदी में भी लिखा हुआ है, चीक है, यहाँ पर क्या होता है, हाँ यह जो जितना भी काम होता, promoter जो होता है, capital भी लगाता है, promoter जो होता है, वो idea भी लेकर आता है, promoter जो होता है, वो opportunity भी देखता है, मतलब आप बोल सकते हैं कि promoter जो होता है, वो व्यक्ति होता है, जो business का initiative लेता है, कि हाँ बई, business को start करना है, जो business को existence में लेकर आता है, जो business में जितनी भी steps होते हैं, necessary steps जो होते हैं, formation के लिए, वो सारा steps वो लेता है, तो यह जरूरी नही है, कि हम लोग को लगता है कि promoter का मतलब एक व्यक्ति, promoter जो है group of person भी हो सकता है, तो यानि promoter जो है, वो व्यक्ति भी हो सकता है, और व्यक्तियों का समों भी हो सकता है, जो company को अस्तित्व में लाने की पहल करता है, और गठन के लिए क्या करता है, कि आवशक कदम उठाता प्रमोटर का काम क्या है अभी कंपनी स्टार्ट नहीं हो देखो प्रमोशन जो स्टेज होता है यहां पर पर कंपनी इंकॉर्पोरेट होती है तो जरह मेरे को बताओ कि कंपनी के इंकॉर्पोरेट होने से पहले कि जो खर्चे होते हैं उस खर्चे को क्या बोलते हैं चलिएगा हाँ समझ में आया मेरे क्वेशन कि कंपनी को इंकॉर्पोरेट करने के पहले जो खर्चा होता है वो खर्चा को क्या बोलते हैं चलिएगा मुझे कमेंट डॉक्स में इसका आंस कर दीजे तो यहां पर क्या होता है कि इंकॉर्पोरेशन के जो भी स्टीजिस होते हैं प्री इंकॉर्पोरेशन के वो सारी के लिए रिस्पॉंसिबल कौन होता है वो सारी के लिए प्रमोटर जो होता है रिस्पॉंसिबल होता है और वह एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमि 30's क्या बोलते हैं Preliminary Expenses जो पेपर ऑगा खर्चा हो गया स्टांपर वह किसके पास आग़ा करना पड़ता है ROC के के पास नाम का visit करवाना पड़ता है तो वो नाम जो होता है suitable name को choose करना और उसके लिए apply करना ये काम भी आपका promoter का होता है उसके बाद MOA और AOA का document को ready करना ये भी काम किसका होता है promoter का होता है उसके बाद इस पर जो sign होता है जितने भी promoter होंगे MOA पर और AOA पर जो sign होगा वो किसका होगा आपका promoter का होगा तो हम लोग एक भास्ता में बहुत सकते हैं कि प्रमोटर जो होता वो business को आकार देता है अवसर की पहचान करता है company के गठन के नीव रखता है और इतना detail में आपके लिए बस इसलिए लिए कर आई हूँ क्योंकि यहां से detail में question आ है जितनी भी आईडिया है business का जो potential है उसको देखना जैसे कि मालिचे कि अगर मैं बात करूँ टेश्ट बुक के जो मालिक है वो business के प्रमोटर होगे आपके नरेंद्र सर और अशुतोर सर तो business में क्या आईडिया है business कहां तक आगे बढ़ सकता है अगर आपको मैं बताओं दीरे दीरे आज जाकर अगर आप टेश्ट बुक का एप देखोगे एप में कोर्स का सेक्शन में जाना स्क्रॉल करते करते हाथ ठक जाएगी इतने सारे पर एड़ इतने सारे कोर्स की पढ़ाई हो रही है और जो पॉर्स का जो चार्जस वो बहुत ही आपका नॉमिरल चा फर्चस में याद आघया मेरे को एक चीछ का अगर कोई बच्छा बिहार शिक्षकबर्ती के त्यारी कर रहा है फेजी टी कॉमेर्स की तो वो खर्स ले सकता है अभी offer चल रहा है मैं PGT में पढ़ा रही हूं बच्चों को बिहार सिक्षिक भड़ती वाले बच्चों को commerce पढ़ा रही हूं तो उसका course का प्राइस आपका 870 के आसपास है पूड़ा कोर्स है 870 रुपे में हैं तो कोई अगर बिहार सिक्षिक भड़ती का फॉर्म भरा है न तो वह यह वाला course पर्चस कर सकता 870 में पूड़ा का पूड़ा प्राइस आपको मिल जाएगा और यह अमारेस का किसी ने अगर अकाउंटेंट का फॉर्म भरा है तो उसका क्लास कर्चस स्टार्ट हो रहा है उसका प्राइस जो है आपका 70.99 यह दोनों यहाँ पर है और अगर निकाल लोगे यह हमारेस का जॉब निकाल लोगे तुरंत आपका जॉब हो जाएगा तो यह जो खर्चस आ है यह डिरेक्लिल आपका जॉब के परपस से है तो 7.99 और 870 यह दोनों फोर्स यहाँ पर अवलेबल है क्योंकि अभी ओफर चल रहा है तो इसका प्राइस भी बहुत लोव हुआ है इसको भी लेना है ले लीजेगा भी याद आया तो मैंने मैंने आपको बता दिया चीक है ल То, चल ये आगे बड़े हम लोग चल यह आगे बड़ते हैं तो यह क्या होगे जितनी ब्युक्रशनिटी जितने भी आइडियास है यह सब कुछ का क्या होता है अपका प्रोडर का होता है उसके बाद फिलिग नाम का प्रूओअ ये क्ैसका होता यह function भी किसका है यह function भी आपका promoter का यह नाम को select करना उसके बाद MOA में जितनी भी छीज़ें उसको fix करना यह भी काम है उसके बाद जितनी professionals है professional का मतलब कि जितनी order हो गया banker हो गया lawyer हो गया जो ऐसे professional जिनका business को start करने में जरूद पड़ता है आपको advocate का जरूद पड़े गाई order का जरूद पड़े गाई तो इनको भी पॉइंट करना यह भी काम आपका promoter का है पेशिवरों के नियूपती करना उसके बाद जितनी भी necessary document है necessary document का मतलब क्या होता है आपका आपका MOA AOA डरेक्टर का consent यह सब भी आपका जो ready करना आवश्यक दस्तावेज को ready करना यह भी काम आपका promoter का है चीक है यह भी हम बीएसबी में h state मांगा है बिलकुल मांगा है बिहार सेट मांगा है उसमें इमर्स का मतलब क्या हो रहा पूछ रहे हैं इमर्स जो होता एकलब वे इसकी वेकेंसी निकालती है बहुत सारे वेकेंसी तो आपको पता भी नहीं है अच्छा ऑल्रेडी आप government स्कूल में है शेशना तब अच्छी बात है कि गवर्मेंट स्कूल में है तब तो बहुत अच्छी बात है कि सक्लास को पढ़ाते अगर प्रोफेसर बनके आप वही पढ़ाए यहां से अगर आपका प्रमोशन होगा तो और आगे जल्दी आगे बढ़ते जोग है अगर किसी का PRT लेवल बहुत नीचे हो जाता है PRT लेवल पर प्रमोशन होते होते बहुत टाइम लग जाता है लेकिन कोई अगर PGT लेवल पर गवर्मेंट स्कूल में घुज गया है तो फिर आगे प्रिंसिपल तक और उसके उपर तक का जो स्कूल पर बढ़ा क्लियर है कि आराम से वो किसी स्कूल का प्रिंसिपल तक तो आराम से अपना बनी जाएगा ठीक है PGT वाला मौका भी अगर आप लोग को मिल रहे तो उसको छोड़िये मत PGT वाला मौका बहुत अच्छा है PGT के सेलरी भी बहुत अच्छी है 60-70,000 सेलरी आराम से मिल जा रही है और अच् को समझ लेते हैं कि यह आर्टिकल AOA और MOA क्या होता है इसके बारे में थोड़ा समलूख डिफरेंस को समझ लेते हैं देखिएगा MOA का मतलब क्या होता है कोई भी कंपनी होती है जब भी कंपनी का फांडेशन होता है यानि कभी कभी कंपनी का गठन होता है तो उसके लिए दो document जो होते, वो necessary होते, MOA और AOA, लेकिन MOA जो होता है, यह हमारा primary document होता है, memorandum of association, इसमें क्या होता है, इसमें company का जो भी detail होता है, company का नाम, company क्या बना रही है, company का capital कितना है, company के partner कौन-कौन से होगे, company के partner का address क्या होगा, maximum share capital कितना होगा, यह सारी चीजे जो होती है, MOA में दी हुई होती है, इसलिए इसको हम लोग primary document बोलते है, उसके बाद आता है, आपका AOA, AOA का मतलब होता है, article of association, यह हमारा secondary document होता है, आपके director का क्या rule regulation है, director का क्या duties and responsibility है, employee का क्या duties and responsibility है, company का क्या rule and regulation है, यह सारी कुछ चीजे आपकी AOA जो है, वो दी होती है, इसलिए ह हम लोग क्या कहते हैं, इसलिए हम लोग क्या कहते हैं, कि MOA जो होता है, यह fundamental document होता है, यह लिखा भी होगा कहीं पर, यह fundamental document होता है, और यह complimentary होता है, AOA is a part of MOA, और यह जो भी आप बनाऊगे, MOA चाहिए AOA, इसके लिए आपको Companies Act 2013 को follow करना पड़ेगा, Companies 2013 के beyond जाके, आप यह दोनों document नहीं बना सकते हो, यह इसका rule है, उसके बाद यह बनाना जो है आपका compulsory है, MOA आपको बनाना ही बनाना पड़ेगा, यह compulsory होता है आपका, उसके बाद कुछ है के changes करना है, उसको change करना difficult होता है, क्योंकि यह primary document है, इसको change करने का process भी बहुत लंबा चौड़ा होता है, लेकिन अगर AOA में कोई change करना है, तो AOA थोड़ा सा easy होता है, क्योंकि company का internal होता है, AOA जो होता है, internal आपके सारे information होती है, तो वो आपके हाथ में होता है, control में होता है, उसको आप चाहो तो change कर सकते हो, उसके बाद यहाँ पर MOA जो होता है, वो इसको charter हम लोग company बोलते हैं, charter of company बोलते हैं और AOA जो होता है, वो हमारा क्या होता है, governing body होता है, यहाँ पर rights और duty यहाँ पर दिया रहता है, इसके कोई specification नहीं, इसका specification है, और companies act के अंदर इसको बनाते हैं, और इसको हम लोग MOA और AO के अंदर अदर इसको बनाते हैं, चलि कॉलेज में बर्डेन कम है, बर्डेन तो यहाँ पर बर्डेन तो स्कूल में है ही बहुत जादा, कॉलेज में भी बर्डेन है, शेशनात ऐसा मत समझे कि कॉलेज में बर्डेन नहीं है, कॉलेज में जो है, क्लरिकल वर्ड और टीचिंग वर्ड दोनों करना पड़ता है, कुछ लोगों को लगता है कि कॉलेज में क्या है, कि गए चार गंटा पढ़ा दिया और आगे, नहीं, कॉलेज में भी पेपर वर्ड बहुत होता है, एक तो कॉलेज में स्टुडेंट का कॉलेज में थी, वहाँ पे साथ सो बच्चे का स्ट्रिंथ था, साथ सु में सिर्फ दो सेक्षन बनाया था, एक सेक्षन में तीन सो बच्चे थे सो चो, उतने अधिक-धिक बच्चे उनका सबका अटेंडनेंस लेना, पेपर चेक करना, प्रोजेक्ट देना, समझो, कॉलेज में भी बहुत पेपर वर्क है, चलिएगा, हाँ जी, आगे बढ़ते हैं, तो MOA और AOA का क्लियर है आपको, कि MOA क्या होता है, उसमें कंपनी के जो होते हैं, पूरे डीटेल दी होती है, और AOA में रूल रेगुलेशन, लीगल स्पेसिफिकेशन जो होता है, वो आपका AOA में दिया रहता है, गवर्मेंट कॉलेज में तो बर्डन जादा होता है, प्राइबेट कॉलेज में थोड़ा सा कम है, गवर्मेंट कॉलेज में तो पेपर वर्क मेरे को लगता है, कि और भी जादा है, बता नि मैं तो गवर्मेंट कॉलेज में इसी मेरे को त बढ़ता है जैसे कि हम लोगोंने बात के कि डायक्टर का मतलब क्या होता है आप company जो है वह तो आर्टिफीशिल परसन है तो company हट जगा तो फूद साइन नहीं कर सकती है तो company का जो सबसे head होता है जो company का अपना common seal होता लेकिन कभी भी कोई भी कॉमन सीन होगा न उसके उपर एक सिटनेचर जरूर होगा जबी से उपर सिटनेचर जरूर कोग से उपर जो होगा जरूर की बृटर कर पर ता को हम लोग क्या कहते है यहाँ पर आपका डारेक्टर जो होता है यह क्या होता है उसके बारे में बाते जो हैं आपका सेक्शन 2 और सब सेक्शन 34 में कही गई है कि डारेक्टर का मतलब होता है आपका appointment of the board of the company, यानि कि board of director, जब भी हमनों director बोलते हैं न, director कभी भी अकेला person नहीं होता, director का मतलब हमें सा होता है board of director, यानि वहाँ पर group of person जो होते हैं, वहाँ पर आपके होते हैं, उसके बाद एक होता है managing director, उसके बाद होता है holding director, उसके बाद आपका अलग-अलग और भी टाइप होते हैं, alternative director, woman director, बहुत रे टाइप्स के आपके director होते हैं, director का qualification क्या होता है, कि कोई भी specific qualification नहीं दिया है, qualification से एक बर exam में question आपका आया था, कि director बढ़ने के लिए क्या qualification है, प्रोश graduate होना चाहिए, कि MBA होना चाहिए, लिकिन कोई भी companies act 2013 में कोई भी qualification नहीं दिया गया है, कि as a director आपके पास क्या qualification होना चाहिए, बस यहाँ पर यह है, कि जो director है, उसके पास DIN number होना चाहिए, अगर आपके पास DIN number नहीं है, तो आप किसी भी company के जो director है, वो आप नहीं बन सकते, DIN का full form क्या होता है, डारेक्टर identification number, वो आपको एक बार, जैसे कि हमारा अधार कड होता है न, हमारा identification number, वैसे director का भी identification number होता है, DIN number, उसके थूँ क्या करते हैं, किसी भी company में director अगर उसको बनना है, तो उसके पास वो होना ज़रूरी है, अगर वो उसके पास नहीं है, तो वो किसी company में director नहीं बन सकता है, तो यह आपका qualification के बारे में, अच्छा, उसके बार duties है, तो कुछ उसके general power होते हैं, कुछ उसके special power होते हैं, इसको हम लोग आगे के classes में continue करेंगे, क्योंकि अभी director बहुत लंबा चौरा topic है, अभी complete हो नहीं पाएगा, टाइम हमारा अब हो गया है, तो मेरे को लगता है, company's act का मेरे को part 2 लेकर आना पढ़ेगा, तो मैं देखती हूँ, अगर possible होता है, तो मैं company's act का part 2 लेकर आऊंगे, जहाँ पर मैं types of director अभी मेरा बचा है, duties, powers बचा है, tribunal बचा है, फिर company जब बंध होगे, तो कैसे कैसे बंध हो सकते, तो मैं इसका part 2 आपके लिए लेकर आऊंगी, इस week तो नहीं हो पाए, दे देती हूँ, यह थोड़ा सा homework question आप लिख लीजे, कि या screenshot ले लीजे, कि कौन सा इसमें से general duty नहीं है director का, यह question आपको previous exam में आया है, और हाँ, जिनको भी subscription लेना है, ले सकते हैं EMI पर, तीन EMI का भी option है, और चाहे तो एक बार में भी ले सकते हैं, यहां तक हम लोगों ने companies एक पड़ा, कल हमारा क्या होगा, तो कल जो होगा हमारा MCQ session होगा, MP set और assistant professor net और set के regarding लेकर, हम लोग यहां पर क्या करेंगे, MP set उसके बाद net और साथ में आपका assistant professor, यह तीनों exam के point of view को ध्यान में रखकर, मैं question set करूँगी, और कर करीबन हम लोग 30 से 40 question मेरे चार्गेट रहेगा, कि 40 question तक हम लोग कल के class में cover करें, class कितने बज़े होगा, तो ठीक 8 PM पर class होगा, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजगा सभी लोग, question का answer भी दिख गया गलती से, ठीक है? motivation का dose कल का micro अच्छा था, अच्छा question दिखा नहीं, मैं आपकी पीछे चूपी हुई थी, एक मिनेट रुकी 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 रुकी, मैं अपने आपको hide कर ले रही हूँ, अभी देखो question दिख रहा है, चलि तब तो अच्छा है, question नगा नहीं दिखा, तो answer भी आपको नहीं दिखा होगा, हाँ जी, चलिए गा, तो आज का class अम लोग यहीं तक रखते हैं, इसका answer आप लोगों को सभी को comment box में देना है, ओकी, bye bye, take care, all the very best, 90% off, जी हा, हम आपके सपनों को साकार करने के लिए, सुपर कोचिंग पर दे रहे हैं, exclusive discount के साथ-साथ 33% की extra quality, तो अगर आप UPSC, SSC, banking, teaching, UGC net, CSR net, AJ, railway, defense, state PSC, non-PSC, non-PSC-C exams की तयारी करें,